है यहां पर पिछले कुछ हफतों में हमने काफी सारे कॉंट्रवर्सिस देखे थे शौमी को लेकर वेल दोस्तों यहां पर शौमी ने दो नए स्मार्टफोन लांच किये हैं एक है मी नहीं को तो इन्होंने खिली कर दिया इंडिया में रेड्मी को लेकर और रेड्मी नॉमल क्योंकि यहां पर फैन्स जिनोंने शौमी को नंबर वान ब्रैंड बनाया है उनको लगा कि इन स्मार्टफोन की प्राइजिंग बहुत ही ज्यादा है वेल दिस सम्थिंग ओल अबोट एक्स्पेक्टेशन वर्स रियालिटी अब उसके सपोर्ट में मताइव उनके रेस्प पब्लिक को बोला कि आपकी गलती है आपकी आश्राइं ज्यादा बढ़ गई है आपकी अगर आउकात नहीं तो मत खरीदो वेल दोस्त आइधिंग आप गला तो यहां पर अगर आप आईफोन खरीद सकते हो इसका मतलब यह नहीं कि सब लोग खरीद सकते हैं हर एका पर रखिए इसलिए आपके पास आईफोन हैं लेकिन आप यह मत सोची के सब के पास आईफोन हैं वेल आप किस तरह की काम कर रहे हैं यह नहीं पता लेकिन मेजरीटी इंडियन वर्क हाड तो बाइदेर इवन फर्स गैजिट फर्स स्मार्टफोन फर्स लैप्तॉप तो य यहां पर इसे ब्रैंड जिनके अच्छली हमें लगता है कि रियल फैंड यहां पर फैंड जब भी कोई नया स्मार्टफोन आता है वह खुद उन स्मार्टफोन को प्रमोट करते हैं अपने फ्रेंड को रिकमेंड करते हैं बोलते हैं कि यार शामी का नया बजट सेंट्रिक स्मार्टफोन आया है इसको खरीदो इसके फीचर चेक करो तो इस अल अबॉट वर्ड फ माउट और यहां पर शामी के लिए यह बहुत ही इंपरन बेनिफिट भी है एडवांटेज भी और यहां पर शामी भी अपनी तरफ से हमेशा कुछ नया करते हैं अपने फैंस के लि अगर हम बात करते हैं इन के 20 ही स्मार्टफोन की जिसके बारे बहुत ज़्यादा निगेडियोड हुआ था तो उस स्मार्टफोन की प्राइजिंग जो चैना में है उसके क्लोज भी नहीं है इंडियन प्राइजिंग वैल इंपक्ट दुबई में तो और भी सस्ता है आपक मैं ए सेथी सित्वी डाइजियों और यहां इसी स्मार्टफोन प्रिमयुम बेघ है अगर अबने बजट स्वार्टफोन की रहे उन्ट मुझे शॉमी के अलग लग प्रॉज्ट बहुत पसंद आते हैं मुझे हमेशा लगता है कि शॉमी अज़ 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 बन इस दूइं अल्टिमेटी संथिंग इस अज़ बात करते हैं हमें हर्ट था होता है जब ब्राइड इनकी प्राइजिंग बड़ा दे और वहां पर कुछ सेलेक्ट मीडिया आखे उनकी मता मिल्टरी बोट चाटने लग जाती है अज़ प्रिकली पॉंट इस देर नौट फेर उनको यह समझ में नहीं आता है कि you need to think from the first you know the point of view of the buyer आप अपने point of view से बोल दोगिया दोजा बड़ा दिया तो बड़ा दिया प्या कर लो विल एक्सेप्टेबल अगर बात करते हैं शौमी की तो शौमी नंबर वन कैसे बना शौमी ने हमेशा से यह दिग किया था हमेशा चाता आपने आज की रिट में रन्विर सिंग है आज की रिट में यू हाँ अंडेज ऑसलेब्रेटिस इन फैक्ट इंडियन क्रिकेट टीम के कुछ क्रिकेट प्लेर्स भी आपके साथ एंडॉस्मेंट कर रहे हैं आपके एड्स न्यूस्पेपर में हैं आपकी एड्स प्लेज कर उसमें से ही आप पैसे कमा कर उसी को दे रहो तो वाइंट पास्ट डारेक्ली तो तो कंजूमर्स बाइंट क्योंकि यहां पर इंडॉस्मेंट कर रहे हो अगर मैं बात करता हूं मैंने यहां पर कुछ नोट भी लिखे थे और यहां पर सबसे पहली बात तो यहां पर यहां पर कुछ क्रिटिकल डिसक्शन हुए थे यहां पर यह बात हुई थी कि शौमी ने बुला था कि अपने open letter में कि हम लोग अपने phone के अंदर display ads नहीं रखेंगे मैंने पिछले वीडियो में यही बात कही थी आप से और यहां पर अगर मैं बात करूं तो वहां पर oneplus or even for samsung अगर budget है तो में को और ब्रेंड बिलेशन पीपल बाइशन पीपल बाइशन में बिलेशन प्राइशन प्राइशन में इतने पैसे में सबसे ज्यादा वैल्यों में आज करता हूं तो यहां पर LG है, Vivo है मार्केट में, Oppo है, Realme है, Samsung है यह सारे ब्रैंड्स है, in fact, कुछ-कुछ प्रोडेक्स तो आपके Xiaomi के प्रोडेक्स के बिल्कुल direct competition में specs के साथ ओफर करते हैं तब, what is the point, then why are you not able to offer a better competitive pricing, well is it because आप लोग हर जग अपना पैसा जलाते हो in ads के ओपर, या फिर, आप हमेशा मतलब हरे के ओपर मजाग दालते हो कि दूसरे, you know, brands, advertisements करते हैं, हम लोग नहीं करते हैं, then what's the current scenario, आप अभी भी भी दोस्तों जाहिए, recent last week, a newspaper उठाईए, देख जहां पर मैं आप से बात करूंगा कि उनके जो जो statements थे, उनके basis पर एक video बनाना चाहता हूं, जहां पर मैं आपको बताऊंगा कि उन्होंने जो promise किया था, और अभी जो reality है, because as a, you know, person, I personally feel that ये लोग मतलब इतना जूट बोलते जा रहे हैं, और उपर से fans के साथ धोखा हो को भी बोला था कि, you need to have patience, Xiaomi is trying something different for the first time, so yes, we accepted that, fans ने हमें बोला था कि रुख जाओ कुछ दिन तक, and Xiaomi ने बाद में बताया कि हम लोग certification को fix करेंगे, आपके phone के ने Netflix चलेगा, हम लोग display issues को भी sort out कर रहे हैं, so we are also fixing that, which is all fair enough, we understand, but उसके 6-8 महिने के बाद, अगर आप this video is sponsored by Samsung, no, this video is sponsored by Realme, no, by OPPO, आप कुछ भी बोल दो, it's not about anyone sponsoring this video, the whole point is, well, अगर उस तरह से हमें बोलना है, तो मैं भी यह बोल सकता हूं कि, जो कुछ जनरलिश्ट, या जो media वाले थे, जो आपकी support में बहुत चीज़े लिख रहे थे, aren't they also paid by Xiaomi, well, I don't say that without any proof, but उन लोगों तो मज़ा आता है, वो तो हर एक चीज़ को ऐसे लिख देते हैं कि, these YouTubers are paid, मतलब बोलना बहुत ही आसान होता है, आप एक बार logic समझो, आप एक बार यह सोचो कि, एक बंदा अगर अपना पहला smartphone खरीद रहा है, तो why would he pay overpriced for a brand called Xiaomi, I mean, Xiaomi has been one of those brands, जो उनको हमेशा से better value for money products offer करता है, दब वहाँ पर गुसा उनको तब आता है, जब उनको लगता है कि pricing अब acceptable नहीं हो रही है, अगर हम बात करते हैं OnePlus की, तो हमें पता ही था, हमेशा से की OnePlus की pricing initially कम थी, थोड़ी ज़्यादा हुई है, but again, उसके उपर भी मैंने एक वीडियो बनाया था, you need to look at the data of last 5 years, देखो कि सारे 5 साल में, कितने भी smartphones OnePlus से launch किये है, उनकी pricing किस लेवल पर आई है, OnePlus 7 अगर अगर 33,000 पर launch किया है, तो वहाँ पर वो आपको offer करता है, flagship chipset, और उनके ही तरफ से Poco F2, which is again a budget centric, I mean not a budget centric, but value for money, flagship smartphone, that's what हम लोग expect कर दे है, Redmi के तरफ से, again, यहाँ पर यह भी rumors आ रहे है, कि Poco का अभी series completely बंद हो जाएगा, again, यह IDC का रिपोर्ट निकला था, which clearly hints that, I don't think, अभी जो चल रहा है, this could probably be the Poco F2, indirectly, मतब, Xiaomi अभी Poco series को बंद कर देगा, उनके K20 Pro है, that could be their flagship for the next few months, then, do you think that's acceptable कि वो यहाँ पर एक प्रीम चार्ज करें और वही पैसे को वो एड्स में उडाएं, plus, आपके स्मार्फोन के अंदर अड्स दिखा हैं, और उसको एड्स में से वो खुद कमाते भी रहे, I don't think that is fair, and this is the only reason, यहाँ पर कुछ फैंस ने हुए थे, but the point is, अगर आपको उन लोगों के सेंटिमेंट को समझना है कि क्यों लोग अपना गुसा दिखा रहे हैं, क्यों लोग शौमी को खरीदने से मना कर रहे हैं, then you need to understand from their point of view, not from your point of view, आप तो बैठे हो किसी कंपनी में आपको बहुत आसा पैसा मिल रहा है, आप और और एड करके एक फ्लेक्शिप स्मार्फोन खरी दूं जिससे में करीब दो साल, तीन साल, चार साल तक चला सकों, but that is the kind of sentiment you need to understand, that is the kind of planning, which normally people have in their mind, और उस सोच को अगर वो तूट जाए, वन्द वो सपने तूट जाए, उनको लगा था कि नया स्मार्फोन आएगा, मैं खरीदूंगा सबकुच और देन उनको पता चलेगी अगर चैना की प्राइजिंग से ज्यादा प्राइजिंग पे अगर यह स्मार्फोन लांच होता है, तब हो जाता है, reality और expectations में, differences, तो यहां पर, that's my whole opinion, again, I am not a Xiaomi hater, again, in fact, Xiaomi number one whole, मेरा यह point है, Xiaomi number one, because of these fans, because of the whole community, because of the complete, very aggressive pricing, but not because of the ads, not because of the ads on the phone, but not because of the ads all over the city, all over the country, on the newspaper, अगर आपको ads ही दिखाने थे, तो फिर आप दूसरे brands के उपर क्यों मजाग कर रहे थी, यह मुझे समझ में नहीं आता है, again, this is a clear question, आपको मतलब लगता है, अगर आप compare करना चाहते हो, तो आप देख सकते हो, China की pricing क्या है, K20 की चैन, Dubai की pricing क्या है, in fact, कुछ चीजें और कट हुई है, again, tweet करूंगा, तो लगेगा कि, इस और ब्रांड ने पैसे दिया है, आपके K20 के अंदर NFC नहीं है, आपके K20 के अंदर NFC नहीं है, आप एक बाद चेक कर दीजा, अगर आपने K20 करीदा भी है, कुछ लोग ने, तो आप चेक कीजे, चैना वीरेंट के अंदर को कैसे टागेट करेंगे, अभी हम लोग कैसे प्रमोट करेंगे, क्योंकि Xiaomi बहुत ही अग्रेसिव प्राइजिंग पर स्मार्टफोन लाँच करता है, बट दिन यहां पर क्लियरली, Xiaomi ने K20 लाँच करके, Vivo Z1 Pro, जो एक अच्छा फोन है, उसके बाद है, Honor 20i, उसके बाद ह Realme X, इन सारे प्राइट्स को बहुती ओपन मार्केटिंग के लिए, उप्शन दे लिया कि जाए आप अपने फोन बेस दीजिए, हमें तो अभी प्रॉफिट का माना है, अभी तो मी फैंस के अबर हमें बरोसा है, वो ब्लाइटली हमारी किसी भी स्मार्टफोन को खरीद ल स्मार्टफोन आए का करीब 19-20,000 रुपीज में, बदेन यू आपके साथ शेयर किया, मैंने सारी कॉंपर्सी हो रही है, कुछ लोगं को बोलना एजी है कि मतलब शामी के लिए 3,000 रुपे इस देने में तुम्हारा क्या जाता है, तुम्हे भी अपना मूँ बंद करने में क्या जाता है, why don't you be silent, the expectation is from Mie fans, the people who have built this brand, the whole community, the whole blogosphere, everyone has been expecting, in fact, हम सब यूट्यूबर्स भी जब भी स्वामी से बात करते है, हमारा एक्पेक्टेशन भी यही होता है कि शौमी उन स्मार्टफोन को लांच बहुत है, बहुत है बहुत है बहुत है बहुत है बहुत है बहुत आप भी मानते हैं कि आपको भी लगा कि प्राइजिंग ज्यादा है, प्राइजिंग ठोड़ी सी कम होनी चाहिए थी, लेकिन जिस तरह से एड्स हर जगर दिखाए जाते हैं उसका डिसकाउंट आपके उपर एफेक्ट नहीं कर रहा है, तो आप भी नीचे कॉमेंट कीजि और अपने ओपीजिन देना मत भूलिए, विकास मैं भी समझना चाहता हूं क्योंकि I keep trying to talk to many of the people from the community, उनसे मैं समझना चाहता हूं कि वो अपना स्मार्टफोन क्यों डिसाइड करते हैं, कौन से स्मार्टफोन खरीदने के लिए, और उस सब फीडबाक के बेसिस पे हमें सम स्मार्टफोन, that's it guys, मैं हूँ Amit और मैं आपको मिलता हूं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए, गुद बाई!